च्याहे ब्हाजपा अगर कल तो सम्भित पातरा को चीफ एलेक्षन कमिशनर बना सकती है माडम और वर टुएज्टु यूट वन के रीशो से सम्वित पातरा देश के चीफ एलेक्षन कमिशनर बन सकते हैं क्या भाजपा सरकार हर संवेधानिक संस्था को अपनी कटपुतली बनाना चाहती है। क्या भाजपा सरकार सुप्रीम कोट के फैसले कि कोई सम्मान नहीं करती, उसकी कोई हैमियत नहीं समझती। यह कुछ सवाल हैं जो बिल पढ़ने के बाद मेरे जहन में आएं और वो इसलिए आएं क्यूंकि इस बिल के माध्यम से यह सरकार चुनाव आयोग को पूरी तरीके से अपने नियंत्रण में लेना चाहती है, यानि कि चुनाव आयोग पे पूर्ण कबजा चाहती है। मैम चुनाव आयोग के तीन सदस्से होते हैं, एक मुख्य चुनाव आयोग यानि की चीफ इलेक्शन कमिशनर और दो अतिरिक्त इलेक्शन कमिशनर इनकी चैन और नियुक्ती इस बिल के माध्यम से पूरी तरीके से सरकार के हातों में आ जाएगी और वे जिसको चाहें, च चुनाव ऑर कितने चैरं में चुनाव ओगा चुनाव आयोग तेख करता है, एवियम मशीन कहां में खे जाएंगी उसका नियंतरन, उसका Это का नेंज्मट उसका यог उसका प्रेयोग तो इसलिए चुनाव आयोग अक बड़ी महतवपूनde Gotti के सांस्थ है इस देश के free and fair elections के लिए ma'am I will mince no words this bill is going to destroy one of the few remaining independent institutions in India that is the election commission and thereby dislodge free and fair elections from India ये बिल तीन व्यक्ति या संस्था का अपमान है पहला अपमान है Supreme Court क्यों क्योंकि Supreme Court ने इसी साल March 2nd को 2 March 2023 को पांच जजों की Samvidhanic Peet ने सर समती से फैसला दिया और वो फैसला ये था कि सरकारी हस्तक्षिप सरकार का कोई भी दखल चुनावायों की नियुक्ति में नहीं होना चाहिए ये खतम करने के लिए हम एक समिती का गठन करते हैं उस समिती के गठन से मुख्य नयाइदीश को हटा कर एक कैबिनेट मंतरी को डाल कर उसका संतलोन बिगानने का काम और चुना सुप्रीम कोट के फैसले को पलटने का काम इस सरकार ने किया तांकि एक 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 ऐसी विवस्ता बन जा है जिसमें जो शक्स ये चाहें वही चीफ एलेक्षिन कमिशनर बनेगा ये इंसल्ट सुप्रीम कोट की इसलिए है क्योंकि इसी साल के दिये गए संविधानिक पीट के सर समती के दो फैसलों को इस सरकार ने सदन के भीतर बिल लाकर बदल दिया पहला था दिल्ली सेवा बिल जो आठ दिन के भीतर ओडिनेस लाकर और फिर सदन के भीतर बिल लाकर बदला गया और एक ये बिल जो 2 मार्च 2023 के सुप्रीम कोट के फैसले को पलटता है और उस फैसले को पूरी तरीके से रिवर्स करने का काम करता है मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ये सरकार इस बिल के माध्यम से एक प्रकार से सुप्रीम कोट को खुली चुनौती दे रही है कि आपको जो फैसला देना है दीजिए अगर हमें पसंद नहीं आएगा हम बिल लाकर उस टैसले को पलट देंगे दूसरा इंसल्ट या आप मान इस बिल के माध्यम से चीफ जस्टिस अफ इंडिया का है सुप्रीम कोट का फैसला कहता है कि चैन समीती के तीन सदस्य होंगे माननी ए प्रधान मंत्री जी माननी ए नेता प्रतिपक्ष यानी की लीडर ऑफ ओपोजिशन और थर्ड चीफ जस्टिस अफ इंडिया इन तीन मेंबरी समिती में से इस बिल के माध्यम से सरकार ने चीफ जस्टिस अफ इंडिया को हटा दिया और एक क्याबिनिट मंत्री को उनकी जगा बिठा दिया चीफ जस्टिस अफ इंडिया से इतना परहेज कि साफ तोर पे उन्हें इस समीति से हटाने के लिए इस बिलकुल आया गया मैं सरकार को याद कराना चाहूंगा कि समय समय पर Electoral Reforms के लिए इस देश में कमीटियां बनी और अधिकाँज कमीटियों ने ये फैसला दिया ये रिपोर्ट दी ये सजेशन दिया कि समीति के भीतर Chief Justice of India यानि कि इस देश की न्याय मूर्थी को जरूर होना चाहिए चाहे वो तारकुंडे कमीटी हो, दिनेश गोस्वामी कमीटी हो वोरा कमीटी हो, इंदरजीत गुपता कमीटी हो, जीवन रेड़ी कमीटी हो या फिर इसी सरकार की लौ कमिशन की रिपोर्ट हो तीसरी इंसल्ट इस बिल के माध्यम से भाजपा सरकार एक ऐसे शक्स की कर रही है जो व्यक्ति भाजपा का संस्थापक थे जो व्यक्ति आज भी भाजपा के मारदर्शक है जो व्यक्ति भाजपा के भीशम पितामा के नाम से जाने जाते हैं, वो व्यक्ति जो भारत देश के पूर्व प्रधान मंत्री रहे, यानि कि लाल कृष्ण अडवानी जी, पूर्व उप्रधान मंत्री रहे, मैं 2 जून 2012 को, और मैं राज्यसभा के पटल पे इस लेटर को र प्रशंचिन लगा हुआ है, और उसकी नियुक्ति सरकार के हाथ में नहीं होनी चाहिए, और वो लिखते हैं, और वो लिखते हैं, और वो क्याते हैं, और वो क्याते हैं कि समीति पांच सदस्यों की हो, जो CEC की चैन करें, उनकी नियुक्ति करें, जिसमें प्रधान मंत्री हों, जिसमें लीडर ऑफ उपोजिशन लोकसभा हों, जिसमें लीडर ऑफ उपोजिशन राज्यसभा हों, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हों, और कानून मंत्री हों, यानि कि दो सदस्स सरकार के, दो कि उनके अधिकार की बात नहीं दी आज में सदन में दूसरी बार लाल कृष्ण एडवानी जी के हक कि उनके अधिकार की बात मांगने के लिए खड़ा हूं पहला जब उन्होंने दिल्ली सेवा बिल पर कहा था दिल्ली को पून्राज्य का दर्जा दिया जाए और आज जब उन्होंने कहा कि चीफ एलेक्शन कमिशनर की न्युक्ती स्वतंतरता से हो निश्पक्ष तरीके से हो आगे मैं तीन महत्वकून कारण बताना चाहूंगा मैडम जिसके चलते ये बिल को आज मैं और मुझे लगता है समस्त विपक्ष अपोस करता है पहला कि ये बिल पूरी को देते हो जिस आधार को रेफर करता है आपको इस आधार को बदलना पड़ेगा आप सीधा फैसला नहीं पलट सकते लेकिन इन लोगों ने सुप्रीम कोट के फैसले की मूल भूत भावना को इस बिल के माध्यम से चोट पहुचाने की कोशिश करी है और निश्पक्षता क के खिलाफ है basic structure of the constitution है free and fair elections basic structure of the constitution है निश्पक्ष चुनाव और डिमॉक्रसी अगर biased election commission होगा तो चुनाव भी biased होगा अगर गैर निश्पक्ष तरीके से चुनावा योग चुना जाएगा तो हिंदुस्तान में चुनाव भी गैर निश्पक्ष तरीके से होगा इसलिए यह basic structure of the constitution को भी पूरी तरीके से violate करता है मैं मैं आगे बताना चाहूंगा कि दूसरा मतवपून कारण क्यों यह बिल एक प्रकार से सरकार को सरकार के हाथ में चुनावा योग का पूरा नियंतरन दे देता है why is the selection committee biased in the favor of the government supreme court ने कहा तीन memory समिती होगी जो तै करेगी कि चुनावा योग में कौन-कौन बैठेगा प्रधान मंतरी, leader of opposition और chief justice of India इसमें से chief justice of India को निकाल बाहर करकर एक cabinet minister को इसमें डाल कर पूरा नियंतरन selection समिती का इन लोगों ने बिगार दिया जिसके चलते आज इस समिती में सरकार के पास दो वोट है two is to one से सारे फैसले majority से सरकार ले सकती है इसमें सर्व सम्मती से फैसला नहीं लेना unanimity से फैसला नहीं लेना सरकार चाहे तो two is to one से कोई भी फैसला ले सकती है यानि कि सारा नियंतरन, कौन मुख्य चुनावा युक्त होंगे, कौन चुनावा युक्त होंगे, यह सरकार के हाथ में आ जाता है, और यह एक ऐसी विवस्था बनाता है, कि एक पार्टी मैन, एक येस मैन, चुनावा युक्त बन सकता है, वो दिन भी दूर नहीं, कि चाहे बाजपा अगर कल तो संबित पातरा को Chief election Commissioner बना सकती है Madame और तू इस्टो एन के रेशयो से संबित पातरा देश की Chief election Commissioner बन सकते हैं, आफ सोचिए कि यह कितना खतरनाक होगा अगर वो Chief election Commissioner बन गए, मैं आगे चलता हूँ पहरा नाइन पहरा नाइन इस Supreme Court judgment का कहता है the executive alone being involved in the appointment and shows that the commission becomes and remains a partisan body and the branch of the executive the independence of the commission is intimately interlinked with the process of appointment यानि कि supreme court ये कहता है कि चयन का जो पूरा प्रोसेस है वो पूरी तरीके से वो पूरी तरीके से इलेक्टिन कैसे होंगे फ्री होंगे कि फेर होंगे वो तैक करता है मैं आगे चलता हूं चौदा मिनिट आम भी तो छे मिनिट बाकी है supreme court आगे अपने पैरा 186 में हाइलाइट करता हूं ये कहता है a person who is weak need before the powers that be cannot be appointed as the election commissioner a person who is in a state of obligation or feels indebted to the person who has appointed him fails the nation and can have no place in the conduct of elections forming the very foundation of our democracy an independent person cannot be biased it is important that the appointment must be overshadowed even by a perception that a yes man will decide the fate of the democracy and all its promises यानि कि केवल निश्पक्ष चैन ही होना जरूरी नहीं है निश्पक्ष चैन जनता को नजर आना भी जरूरी है it must not only be done it must be seen to be done ये supreme court बात कहता है मैं आगे चलता हूं तीसरा current कि क्यों हम इस बिल को अपोस्स कर रहे हैं वह जो है किये जो प्रपोस्ट सेलेक्शन कमीटी है इस में कोई चेक्स And subscribers नहीं है चेक्स And desorial नहीं है क्योंकि सारे फैसले तो सरकार केikes होंगे दो मंत्री सरकार के उसमें बठे हैं एलोपी को मात्र फॉर्मालिटी के लिए इसमें बिठाया गया है, तो एक प्रकार का फिक्स्ट मैच इसमें नजार आता है, अब आप ही सोचिए, तीन मेंबरी समीती है, जिसमें माननिय प्रदान मंत्री जी हैं, मान लेते हैं हमारे सदन के लीडर ओफ ऑपोजिशन मलिका अ दसे हैं, और थर्ड मेंबर अर्जुन मेगवाल जी कानून मंत्रियां बैठे हैं, अब इनकी बैठक चल रही है, इसमें माननिय प्रदान मंत्री जी कहते हैं कि मैं रमेश नाम के शक्स को चीफ ऐलेक्शन कमिशनर बनाना चाहता हूं, खडगे साब कहते हैं कि मैं रमेश क हक में वोट देता हूं, उसका चाहनो वो चीफ ऐलेक्शन कमिशनर बने, ये तो होई नहीं सकता, तो जो सरकार चाहेगी, जो सरकार चाहेगी, वही होगा, तो एक प्रकार से निश्पक्षता और स्वतंतरता चीफ ऐलेक्शन कमिशनर की खतंग करने का काम ये करती है, हमने बच्पन में एक मुहावराच सुना था जिसकी लाठी उसकी भेंस तो ये पूरी तरीके से इस बिल में सिध होता है कि लाठी भी इनकी तो फिर इस कानून के माद्यम से भेंस भी इनकी मैं आपको एक और उधारन के माद्यम समझाता हूं मान लीजे भारत और उस्टेलिया का क्रिकेट मैच हो रहा है उस क्रिकेट मैच में अंपायर कौन होगा वो एक तीन मेंबर की समिती तैकरेगी जो मैच कराएगी वो तीन मेंबर की समिती में एक ऑस्टेलिया के कैप्टेन पैट कमिंग्स होंगे दूसरे ऑस्टेलिया के प्रसित प्लेयर डेविड वार्नर हों किया इंडिया कि mi racing i कूछ इस चनाव आयो के गठन से इस बिल के आने के बाद इस देश मैं होने जारा है मैंआगे चलता हूं मैंडम होगै जलता हूं मुझे बोलने दीजिए इसका इसका माध्य मैढम depress me हमारा constitutional imperative है कि देश में चुनाव आयोग निश्पक्ष हों तांकि चुनाव निश्पक्ष हों अगर चुनाव आयोग निश्पक्ष नहीं होगा तो चुनाव निश्पक्ष नहीं होंगे और लोगों की आस्था इस लोगतंतर से जाएगी मैं सरकार को कहना चाहता हूँ, अगर सरकार सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को फलकना चाहती है, अगर सरकार चीफ जस्टिस ओफ इंडिया को इस समिती से हटाने के लिए इतनी बेकरार है, तो मैं आज सुझाव लायाँ कानून मंत्री जी, तीन सुझाव मेरे, इन में से हाउस एक आवाज में आपके इस बिल का समर्थन करेगा, पहला सुझाव यह है, यह तीन आप्शन आया हैं आपके लिए, पहला आप्शन यह है, कि चुनाव आयों का गठन, कौन चीफ इलेक्शन कमिशनर होगा, और कौन इलेक्शन कमिशनर होंगे, इसका गठन, दो प्रधान मंत्री और लीडर ऑफ उपोजिशिए यह विपक्षके नहीं था यह दो मेंबर्स सर्व सम्माइपी से फैसला ले नीजी से तो कि दो लोगों में मिजॉरिटी तो पसंद नहीं पर अपने पेट्रियाक फांडिंग फादर आपके पितामा भीष मलाल कृष्ण अडवानी जी का फॉर्मूला ले लिजे पांच मेंबरी समीती परदान मंतरी कानून मंतरी लीडर ओफ ऑपोजिशन इन लोक सभा और राज्य सभा और चीफ जस्टिस अफ इंड करें वो नाम सदन के भीतर लाए जाएं और दो तिहाई भहुमत लोग सभा और राज्य सभा से नाम पास हो जाएं वह आत्मी चीफ एलेक्शन कमिशनर बन जाएं मैं सगरात्मक बहस कर रहा हूं मैं ऑप्शन लाया हूं यह तीन ना इन तीन आप्शन में से कोई भी ऑप् की इस बिल के माध्यम से भाजपा डिमॉकरिसी को हाईजैक करना चाहती हैं और आए ऑन बहाफ अदियाएं पार्टी आ्पोज इस बिल वहांटि आप्ष दियुक्रियुक्रेट से जा रहे हैं मैं हाँ जोड कर आप से विनिती करूंगा इस बिल को वापिस लीजिये लोगों की देश के लोगतंतर में बहुत आस्था है उस आस्था से खिलवार करने काम मत कीजे बहुत बहुत शुक्रिया जैहिंद जैबारत